नमस्कार दोस्तों, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पर डिस्कस करने जा रहे हैं, वो है Northern Ireland में। पिछले एक हफ्ते से काफी ज्यादा हिंसा देखने को मिल रही है। तो इसका रीजन क्या है, हिस्ट्री क्या है, पूरा जो आयरलैंड है उसका इतिहास क्या है, हर एक चीज मैं आपको बताने वाला हूं। लेकिन यहां पर सबसे पहले इसकी जो एग्जैक्ट लोकेशन है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है ओवरऑल यूके के कॉन्टेक्स्ट में, वो हम पहले देख लेते हैं। तो इसके लिए हमें जूम आउट करेंगे यहाँ पर और जाना पड़ेगा हमें यूके के साइड। तो यहाँ पर यूरोप आ गया और यूरोप से थोड़ा सा अलग है, जैसा कि आप देख पाओगे यहाँ पर ये यूनाइटेड किंगडम है। और जब हम यूके कहते हैं तो बेसिकली इसका जो फुल फॉर्म है वो है आपका United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. तो इसका फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा। तो बेसिकली इसके अंदर चार मेन आपको रीजन्स देखने को मिलते हैं। एक तो आपका मेन इंग्लैंड हो गया, जो ओरिजिनल जो इंग्लैंड है, लेफ्ट साइड में आप देख सकते हो ये आपका वेल्स है। उसके नदर्न साइड में जो हम स्कॉटलैंड के नाम से जानते हैं, ये आप देख पा रहे होगे। और चौथा जो रीजन है वो आपको आयरलैंड के आइलैंड पर मिलेगा। तो ये पूरा आयरलैंड जो आप देख रहे हो ये अपने आप में अलग आइलैंड है, लेकिन इसका जो नदर्न वाला पार्ट है जिसको Northern Ireland कहते हैं, जिसकी इंपॉर्टेंट अगर मैं आपको कैपिटल बताऊं, जैसे बेलफास्ट हो गया, वेस्टर्न साइड में आप देखोगे तो लंदन बेरी, लंदन डेरी, ये इंपॉर्टेंट आपके शहर देखने को मिलेंगे। तो ये जो Northern Ireland छोटा सा एरिया है वो आपका यूके का ही पार्ट है। ओवरऑल पॉपुलेशन अगर आप देखोगे पूरे यूके की तो ये करीब साढ़े छह करोड़ के आसपास है, उससे ज्यादा ही है। और Northern Ireland में कम ही पॉपुलेशन है, अराउंड 18-19 लाख के आसपास पॉपुलेशन है। लेकिन जैसा कि आप देख पा रहे होगे यहां पर कि ये जो Northern Ireland है वो अपनी काफी बड़ी बाउंड्री शेयर करता है आयरलैंड के साथ, करीब 500 किलोमीटर के आसपास बताई जाती है इसकी जो बाउंड्री है, जैसा कि आप देख पा रहे हो। और प्रॉब्लम क्या हुआ है इसमें कि जो आयरलैंड है, नीचे वाला जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है, अपने आप में देश है, ये बेसिकली अभी भी यूरोपियन यूनियन का पार्ट है। लेकिन आपको याद होगा अभी इसी साल 2021 से जब हम 2020 से जब हम 21 में एंटर कर रहे थे तो यहां पर तो ये ऑफिशियल तरीके से अलग हो गया था। जो यूके है वो आपका यूरोपियन यूनियन से ऑफिशियल तरीके से अभी 2-3 महीने पहले ही आपका सेपरेट हुआ है। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है कि क्योंकि इनके बाउंड्री शेयर कर रहे हैं यहां पर, इसकी वजह से आपको हिंसा देखने को मिल रही है। इनफैक्ट यहां पर आप देख भी सकते हो, riots in Northern Ireland spurred by Brexit. तो यहां पर हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है, काफी कुछ जानने को आपको इस मिलेगा पूरे हिस्ट्री के बारे में इसमें। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो इस साल, अगले साल जब भी, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको कॉम्प्रिहेंसिव वे में Static, करंट, हर एक चीज एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, हिंसा हो रही है, जो यूथ है आपका, यंग पीपल है, ब्रिक्स फेंक रहे हैं, फायरवर्क्स हो रहा है, गैसोलीन बॉम्ब्स हो गए, बसों को जलाया जा रहा है, जो नॉर्मल वायलेंस के समय आपको देखने को मिलता है, उसकी वजह से रिस्पॉन्स आ रहा है पुलिस की तरफ से, बुलेट्स, वाटर कैनन्स, इस तरह की चीजें देखने को मिल रही हैं। तो पिछले एक हफ्ते से ये चल रहा था, लेकिन अभी आपको याद होगा कि जो क्वीन एलिजाबेथ टू हैं, उनके जो हस्बैंड हैं प्रिंस फिलिप, उनकी अभी डेथ हो गई थी और इसी को देखते हुए थोड़ा सा शांत हुआ था मामला, क्योंकि रेस्पेक्ट के चलते इसको देखते हुए किया गया। लेकिन उसमें भी जो छोटे मोटे ग्रुप्स थे उन्होंने यहां पर थोड़ा सा हिंसा वगैरह किया था। तो बेसिकली क्या है कि ये जो अचानक से हिंसा अब स्टार्ट हो गई है, वो पिछले कई दशकों से हिंसा हुआ था आयरलैंड के अंदर, वो हमें याद दिलाता है। बेसिकली आयरलैंड में अगर आप देखोगे तो ये दो चीज आप याद रखना, जैसे कि हर एक रिलीजन के अंदर आपको डिविजन्स देखने को मिलता है, तो क्रिश्चियनिटी में भी ये डिवीजन है, एक है आपका कैथोलिक जिसको कहते हैं और दूसरा है प्रोटेस्टेंट, ठीक है। तो एक तरफ कैथोलिक है और दूसरी तरफ प्रोटेस्टेंट्स है। इनका भी 30-40 साल तक लगातार काफी समय से हिंसा हुआ था Northern Ireland के अंदर, तो वो अलग विवाद है। और फाइनली जाकर 1998 में गुड फ्राइडे अकॉर्ड हुआ था, जिसकी वजह से यहां पर इस चीजों को शांति कराई गई थी। तो चलिए सबसे पहले इस पर्टिकुलर टॉपिक को ही समझ लेते हैं कि एग्जैक्टली Northern Ireland में चल क्या रहा होता है, यहां पर प्रॉब्लम क्यों हो रही होती है। तो ज्योग्राफिकली अगर आप देखो, मैंने भी आपको मैप में दिखाया था, ज्योग्राफिकली क्या है, ये जो Northern Ireland है वो किसका पार्ट आपको दिख रहा होगा, ये इस जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है उसी का पार्ट आपको दिख रहा है ज्योग्राफिकली। लेकिन पॉलिटिकली मैंने आपको क्या बताया, ये यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है। ये चारों रीजन्स मैंने आपको बताई थे, तो ये यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है पॉलिटिकली। तो यहां पर क्या हुआ था, 100 साल पहले करीब जो आयरलैंड है, अगर आप ये पूरा आइलैंड देखोगे आयरलैंड का, तो इसमें टोटल करीब 32 कंट्रीज थे। अब देखो जैसे हमारे देश में भी पहले बहुत सारे टुकड़ों में बटा हुआ था देश जो है, तो वैसे यहां पर भी 32 कंट्रीज में बटा हुआ था। तो इसमें जो मेजॉरिटी थी बेसिकली सदर्न साइड वाली, जिसको कैथोलिक था, रोमन कैथोलिक मेजॉरिटी, उन्होंने तो क्या किया, अपना अलग हो गए और ये आयरलैंड बना लिया। ये आपको समझ में आ गया, ये अपना आयरलैंड बना लिया अलग से, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड। लेकिन नदर्न साइड में ये छोटी सी पॉपुलेशन थी, यहां पर मेजॉरिटी था आपका प्रोटेस्टेंट का, ठीक है। उन्होंने कहा कि नहीं, हम यूके के साथ रहना चाहते हैं। इसी की वजह से यहां पर अभी भी क्या है कि ये रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड आपको दिख रहा है और ऊपर वाला Northern Ireland ये यूके का पार्ट है। तो ऑब्वियस सी बात है, अब आप खुद सोच के देखो, Northern Ireland में क्या हो गया, मेजॉरिटी किसकी हो गई, प्रोटेस्टेंट की हो गई। लेकिन यहां पर माइनॉरिटी किसकी हो गई, कैथोलिक की हो गई माइनॉरिटी। और नीचे वाला जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है वहां पर तो आपकी मेजॉरिटी कैथोलिक की है ही है, क्योंकि उन्होंने ही अपना अलग देश बना लिया। तो अब इसकी वजह से क्या होता है, जहां पर भी माइनॉरिटी मेजॉरिटी के इश्यूज आ जाएंगे, तो इसकी वजह से अब यहां पर Northern Ireland में बोला जाता है कि ये जो कैथोलिक माइनॉरिटी में आ गई है ऊपर Northern Ireland में, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है जॉब्स को लेकर, हाउसिंग को लेकर, जो अलग अलग चीजें अक्सर आप सुनते आ रहे होंगे। और 1960s से क्या हुआ, कैथोलिक सिविल राइट्स मूवमेंट, मतलब कि जिनको भी यहां पर प्रॉब्लम हो रही थी उन लोगों को, उन्होंने मूवमेंट स्टार्ट कर दिया, हिंसा देखने को मिला। कैथोलिक की तरफ से भी कई सारे ग्रुप्स बन गए, प्रोटेस्टेंट की तरफ से भी बन गए, और बॉम्बिंग, शूटिंग, इस तरह की चीजें होने लग गई। फाइनली जाकर ब्रिटिश आर्मी ने यहां पर आर्मीज वगैरह भी डिप्लॉय कर दिए 1969 में, और सिचुएशंस उतना ज़्यादा सही नहीं हुआ और करीब तीन दशक तक ये पूरा हिंसा चलता रहा। 3600 पीपल जो है बॉम्बिंग्स और शूटिंग्स के चलते यहाँ पर मारे गए थे। लेकिन फाइनली जाकर 1990s में कई सारे सीक्रेट टॉक्स होते हैं आयरलैंड, ब्रिटेन और यूनाइटेड स्टेट्स के बीच में, और फाइनली यहां पर पीस डील देखने को मिलता है जिसका नाम है गुड फ्राइडे अकॉर्ड। तो ये याद रखिएगा अपने exam पॉइंट ऑफ व्यू से, 1998 में साइन किया गया था, जिसमें जो कैथोलिक जो माइनॉरिटी है Northern Ireland में और प्रोटेस्टेंट मेजॉरिटी है, दोनों के बीच में जो पावर शेयरिंग गवर्नमेंट का एग्रीमेंट है वो यहां पर हो गया। और चीजों को किसी तरह से टाल दिया गया था कि चलो अब क्या, क्योंकि आप समझो कैथोलिक जो माइनॉरिटी है वो क्या चाहती है, वो अब ये चाहती है कि जो Northern Ireland है वो आयरलैंड का ही हिस्सा बन जाए, मतलब वो एक सिंगल आइलैंड बने। लेकिन Northern Ireland में जो मेजॉरिटी है प्रोटेस्टेंट्स की, यूनियनिस्ट भी कहते हैं, वो चाहते हैं कि नहीं हम यूके का ही पार्ट बना रहे हैं, ठीक है। तो इसको लेकर रीयूनिफिकेशन होगा कि नहीं होगा, क्या रेफरेंडम होगा, तो चीजों को आगे तक टाल दिया गया था। तो यहां पर पीस क्या है उसके बाद बना रहा 1998 के बाद से, आ, लेकिन स्टिल क्या होता है कुछ कुछ समय पर जो छोटे मोटे ग्रुप्स हैं, आयरिश रिपब्लिकन आर्मी बेसिकली कहते हैं, इनफैक्ट ये आयरिश रिपब्लिकन आर्मी ये वही है, आपको याद होगा जो हमारे last viceroy of India Mountbatten, उनकी भी हत्या इन्हीं के द्वारा की गई थी, आयरिश रिपब्लिकन आर्मी के द्वारा, ठीक है। तो ये मैं जस्ट आपको लिंक बैठाने की कोशिश कर रहा हूं। तो ये लोग हमेशा अक्सर थोड़े बहुत आते रहते हैं जिसकी वजह से हिंसा देखने को मिलती है। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या हुआ है कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेट हो गया है, किसकी वजह से, ब्रेग्जिट की वजह से। मैं आपको डिटेल में बताता हूं। बेसिकली कहा जाता है कि ब्रेग्जिट जो हुआ था, ब्रेग्जिट क्या है बेसिकली, जो ब्रिटेन है, जो यूनाइटेड किंगडम है, वो यूरोपियन यूनियन से अलग हो गया। तो पहले तो क्या था कि अगर आप यूरोपियन यूनियन के अंदर हैं तो फ्री फ्लो ऑफ ट्रांसफर होता है, मतलब लोगों का आ जा सकते हैं आसानी से, जो गुड्स हो गए उसका एक्सचेंज हो सकता है, ट्रेड हो सकता है आराम से। लेकिन ऑब्वियस सी बात है अब यूके जो है वो इससे अलग हो जाएगा, यूके जो है बाकी के पूरे यूरोपियन यूनियन से अलग हो जाएगा, और इसकी वजह से क्या होगा कि उतना ज्यादा फ्री ट्रेड नहीं हो सकता है। तो यहां पर अब प्रॉब्लम देखिए क्या है, अगर Northern Ireland यूके का हिस्सा नहीं होता तब तो कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन यहां पर क्या है कि जो Northern Ireland है वो आयरलैंड के साथ बाउंड्री शेयर कर रहा है बहुत बड़ी 500 किलोमीटर की, और आयरलैंड जैसा मैंने आपको बताया वो आपका यूके यूरोपियन यूनियन का ही पार्ट है। इनफैक्ट मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, जब ये पूरा वोटिंग हुआ था जिसमें बहुत ही मार्जिन से 51-52% लोगों ने फेवर में वोट किया था कि हम ब्रेग्जिट करना चाहते हैं, मतलब अलग होना चाहते हैं। 48% से ज्यादा लोगों ने कहा था कि हम एग्जिट नहीं करना चाहते हैं, वो यूरोपियन यूनियन का पार्ट बनना चाहते थे। यहां पर राइट साइड में ध्यान से देखिए, ये जो ऑरेंज कलर में आप देख रहे हो ये वो एरियाज दिखा रहे हैं जहां पर लोगों ने वोट किया कि हम एग्जिट नहीं करना चाहते हैं। वो लोग चाहते थे कि यूरोपियन यूनियन का पार्ट बना रहे हैं, इसीलिए Northern Ireland में अगर आप देखोगे तो ज्यादातर लोगों ने वोट किया था कि वो यूरोपियन यूनियन का पार्ट बना रहना चाहते हैं। सिर्फ यही नहीं, इनफैक्ट ये जो स्कॉटलैंड वाला ऊपर का एरिया है वो भी चाहते थे कि यहां पर हम बने रहना चाहते हैं, लेकिन ज्यादा मेजॉरिटी पॉपुलेशन आपको इधर देखने को मिलेगी, इसलिए ये लोग थिन मार्जिन से यहां पर जीत गए थे।
तो यहाँ पर अब देखिए प्रॉब्लम क्या हो रही थी कि पहले जब यूरोपियन यूनियन का पार्ट था तो Northern Ireland और आयरलैंड के बीच में जो भी गुड्स का एक्सचेंज वगैरह है बहुत ही आसानी से होता था, ओपन बॉर्डर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर लोग आते जाते थे, मतलब एक जैसा माहौल रहता था, आयरलैंड एक ही तरह का देखा जाता था एक तरह से। लेकिन यहाँ पर अब क्या हुआ कि यूरोप, क्योंकि यूके इससे बाहर हो गया यूरोपियन यूनियन से, और हार्ड ब्रेग्जिट हुआ था, एक सॉफ्ट ब्रेग्जिट होता कि मतलब चीजें थोड़ी बहुत चेंज हो जाती, लेकिन यहाँ पर काफी हार्ड ब्रेग्जिट हुआ था और कंजर्वेटिव गवर्नमेंट है, आपको पता ही है इस समय। तो इसकी वजह से क्या है कि यहाँ पर नए बैरियर्स, मतलब यहाँ पर यूरोपियन यूनियन जो यूके है वो क्या करेगा, वो अब यहाँ पर बैरियर्स लगाना चाहेगा कि कहीं यूरोपियन यूनियन से तो कोई गुड्स इधर तो नहीं आ रहा है Northern Ireland के अंदर। लेकिन मैंने आपको क्या बताया कि ऑलरेडी काफी लंबे समय से यहां पर चीजें आपस में फ्लो हो रही थी, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा था। तो इसके लिए यहां पर सोल्यूशन ये निकाला गया कि एक तरह से Northern Ireland और आयरलैंड के बीच में जो बॉर्डर्स हैं उसको अभी भी फ्री छोड़ देंगे, आया समझ में, यहां से चीजों को फ्री छोड़ देंगे और आयरिश सी करके कॉन्सेप्ट लाया गया, आयरिश सी। इसमें यह बोला गया बेसिकली कि Northern Ireland से कोई गुड्स अगर यूके के अंदर एंटर करता है, इस पूरे रीजन में एंटर करता है, तो उसमें थोड़ा सा बैरियर्स वगैरह ट्रेड वगैरह पर हम देख लेंगे, चेक वगैरह करते रहेंगे कि कहीं वो यूरोपियन यूनियन का तो कोई सामान नहीं आ रहा है या आयरलैंड के माध्यम से कहीं यूरोपियन यूनियन का सामान तो यूके के अंदर एंटर नहीं कर रहा है, ऐसा वो करने की कोशिश करेंगे। लेकिन यहां पर ऑब्वियस सी बात है, जो लोग Northern Ireland में हैं, जो लोग चाहते हैं कि हम हमेशा से यूके यूके का पार्ट बना रहे हैं, क्या उनको अच्छा लगेगा? मतलब आप खुद एक जस्ट मैं आपको एग्जांपल की तरह बता रहा हूं, अच्छे से समझ में आ जाए। अगर मैं कहूं कि नॉर्थ ईस्ट से कोई भी सामान फिर आ, बाकी देश के हिस्से में आ रहा है और सरकार उसके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा दे, चेक्स लगा दे कि कहीं वो म्यांमार वाला सामान तो नहीं आ रहा है इस इधर से, आ, तो क्या नॉर्थ ईस्ट के लोगों को अच्छा लगेगा? ऑब्वियस सी बात है, नहीं अच्छा लगेगा। तो यही हो रहा है यहां पर कि Northern Ireland में जो यूनियनिस्ट है, इनको यूनियनिस्ट कहा जाता है बेसिकली, वो लोग यहां पर अब थोड़ा सा चिंता हो गए हैं। उनका यह कहना है कि जो भी हम गुड्स वगैरह भेजते हैं पहले आराम से पूरे देश के अंदर चला जाता था, लेकिन अब यहां पर सरकार कई सारे चेक्स लगाती है, प्रॉब्लम क्रिएट होता है, हम बिजनेस अपना नहीं कर पा रहे हैं, तो इसकी वजह से लगातार प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। और यही वजह है कि अभी रिसेंटली आपको इतना ज्यादा इस समय वॉयलेंस देखने को मिल रहा है। ज्यादातर प्रोटेस्टेंट एरिया, वही जो मैंने आपको बताया ना, जैसे बेलफास्ट हो गया, लंदन डेरी हो गया यहाँ पर, तो ज्यादातर इस सारे रीजन्स में, और जो माइनॉरिटी वाला आपका रीजन है जैसे कैथोलिक मैंने आपको बताया वो माइनॉरिटी में है, वहां भी थोड़े बहुत डिस्टर्बेंस जो है वो आपका चला गया है। और थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ही अभी अलग हुआ है, मैंने आपको बताया। तो इसकी वजह से क्या हुआ है कि जो लोग जो है ट्रेड वगैरह नहीं कर पा रहे, बिजनेस की वजह से दिक्कत हो रहा है। जब इनफैक्ट यहां पर शुरुआत में तो यह भी हुआ था कि Northern Ireland में, ये जो Northern Ireland है, यहां पर कई जगह सुपर मार्केट्स वगैरह में चीजें खत्म हो गई थी, गुड्स वगैरह नहीं पहुंच पा रहा था, तो इसकी वजह से लोग और ज्यादा यहां पर गुस्सा हो रहे थे। यहां पर आप देख सकते हो नो आयरिश सी बॉर्डर, मतलब कि ये हुआ यहां पर जो Northern Ireland में लोग हैं वो ये नहीं चाहते कि यहाँ पर कोई बैरियर लगे, नो आयरिश सी बॉर्डर, इस तरह के लगातार जो स्लोगन्स हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। और यही प्रॉब्लम हो रहा है कि अचानक से अब यहाँ पर हिंसा देखने को मिल रही है। और ये पूरा वीडियो था दोस्तों, I hope कि यहाँ पर आपको डिटेल से हर एक चीज समझ में आ गया होगा लॉजिक से कि हो क्या रहा है एग्जैक्टली। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से ही रिलेटेड है। दो स्टेटमेंट है, ध्यान से पढ़िए, सोचिए, समझिए और बताइए आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टा पर मिल जाएगा। अगर आप सोशल मीडिया यूज नहीं कर रहे हो मत करो, कोई बात नहीं, आप टेलीग्राम से तो आप इसका आंसर ले सकते हैं, वहां पर एक्सप्लेनेशन हर एक चीज मैं आपका डाल दिया करता हूं। मैं कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर कई सारे जो है अटेम्प्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इकोनॉमी भी अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो, या फिर कोई भी और कोर्स परचेज करना चाहते हैं हमारे ऐप पर जा सकते हैं। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.